हेलो, वेलकम तू आर चैनल, किट्नी ट्रीपमेंट इन आयुरवेदा, बिफोर वी प्रसीड, प्लीस सब्स्क्राइब आर चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन तो प्रेस्ट अप्टेट्स अप्टेट्स को जादा सोडियम का सेवन नहीं करना चाहिए या उनकी बीमारी के लिए हानिकारक हो सकता है किट्नी की बीमारी में डॉक्टर्स आपको ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की सलहा देते हैं यदि आपका ब्लड प्रेशर हाई है तो डॉक्टर आपकी डाइट में नमक पर रोक लगा सकते हैं एक अच्छी डाइट प्लैन जिसमें सोडियम सीमित मात्रा में लेने के सलहा दी गई हो वही किट्नी के पेशेंट्स को लेनी चाहिए हाई ब्लड प्रेशर की वजह से किड्नी खराब हो सकते हैं किड्नी खराब होने के कारण शरीर में वेस्ट मैटेरियल इखटा होने लगते हैं जिसकी वजह से दूसरी कई बीमारियां हो सकती हैं जैसे कि body में swelling आना, heart diseases होना या सांस की तकलीफ होना। ज़्यादा नमक के intake से body में sodium imbalance हो जाता है जिससे kidney काम करना कम कर देती है जिससे kidney की बीमारी हो सकती है। ज़्यादा नमक के सेवन से urine में protein की मातरा बढ़ जाती है जो kidney और दिल की बीमारी के लिए जोखिंबरा हो सकता है। 6% महिलाओ और 11% पुरशो की जिंदिगी में कम से कम एक बार kidney में पत्री हो सकती है। kidney में पत्री होने का मुख्यकारण urine में calcium और नमक की ज़्यादा मातरा का होना होता है। अधिक नमक का सेवन शरीर में पत्री के बनने के खत्रे को बढ़ा सकता है। kidney patients को कुछ सावधाने अबरतनी चाहिए। जैसे कि kidney patients food product के level जरूर चेक करें और कम sodium वाले food product ही चुने। daily 300 mg लगभग एक चमच नमक से कम सेवन का target रखें। डिबबंध खाने को avoid करें। बिना नमक वाली seasoning का उप्योग करें। तो आज हमने आपको बताया कि जादा नमक kidney के लिए क्यूं खराब है। अगर आप यापके परिवार का कोई सदस्य है, kidney से संबंदित किसी भी रोग से पीडित है। आप कर्मायोदा kidney के इंद्र में संपर्ग कर सकते हैं। कर्मायोदा kidney के इंद्र में संपर्ग करने के लिए आप हमारे नमबर, email और केंद्र का पता डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। साथ ही अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, यह जानकारी उपयोगी लगी तो इसे अपने दोस्तों और रिष्टेदार साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं गया, तो जल्द ही इसे सब्सक्राइब कर लें। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं।